Hello students, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है आपको बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। बात करें हम किंडरगार्टन की या फिर हो class 12th, यहां पर आपको सारे क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का class 12th biology NCERT exemplar की सीरीज में, जहां आज के इस लेक्चर में हम आ पहुंचे हैं अपने आखिरी चैप्टर के long answer type questions, chapter number 16 environmental issues जो हमारा है। आज हम डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर से इसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को। इस चैप्टर से इसके माइंड मैप को हमने देखा, हमने देखा है कुछ एमसीक्यूज को, हमने डिस्कस किया है very short answer type questions को, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस को, और आज हम डिस्कस करेंगे कुछ लॉन्ग। इस चैप्टर से कौन-कौन से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, इसके ऊपर हमारा डिस्कशन होगा। NCERT Exemplar बुक में जितने भी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस दिए गए हैं हमारे इस चैप्टर से, हम उन सबको आज देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। क्या हमारा तरीका होना चाहिए, किस वर्ड लिमिट के साथ हम अपने आंसर को कंप्लीट करें, इन सब के ऊपर डिस्कशन करते हुए अपने इस लेक्चर को हम कंप्लीट करेंगे। तो एक एक करके देखते हैं कि पहला सवाल हमसे क्या पूछा जा रहा है। तो इसी प्रकार से फर्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे आ चुका है। क्या कहता है पहला सवाल? पहला सवाल कहता है कुछ ऐसा कि write a short note on electronic waste. ध्यान देने की जरूरत है कि हमसे डिमांड क्या किया जा रहा है, हमसे पूछा क्या जा रहा है। तो हमें हमसे पूछा जा रहा है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के बारे में, राइट। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के बारे में कहता है कुछ नहीं, एक शॉर्ट नोट आप लिख दो। और क्वेश्चन जो है उसका सेकंड पार्ट ये कहता है कि list the various sources of e waste. तो ई वेस्ट के कुछ सोर्सेस के बारे में हमें बताना है और and the problems associated with its disposal, और उसके डिस्पोजल से कौन-कौन से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, इस पॉइंट के बारे में हमें डिस्कस करना है। तो क्वेश्चन के पहले पार्ट को पहले हम देखने की कोशिश करते हैं, पहले पार्ट को हम समझते हैं। पहला पार्ट कह रहा है what is write a note on electronic waste. तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट क्या है? आज के समय में हम लोग बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स का यूज करते हैं। इन सबको यूज कर लेने के बाद एक समय ऐसा आता है कि ये खराब हो जाते हैं या फिर कुछ भी हो तो हम उसको फेंक देते हैं। तो वो कुछ वेस्ट है जो जाकर के जमा होता है, जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट की कैटेगरी के अंदर आता है। इसके सोर्सेज की बात की जाए तो जैसे कि हम कंप्यूटर्स का यूज करते हैं, हम टेलीविजन्स का यूज करते हैं, मोबाइल फोन्स का यूज करते हैं, इनमें मौजूद होती हैं बैटरीज एंड अदर प्रोडक्ट्स। तो हम इनको क्या करते हैं, जब फॉर एग्जाम्पल कि अगर आपके फ़ोन की बैटरी जो है वो पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी है या फिर आपके लैपटॉप की जो बैटरी आपने 2-4 साल यूज़ किया, फिर उसकी बैटरी जो है वो उस काबिल नहीं है, तो आप उस बैटरी को चेंज करवाते हो। लेकिन चेंज करवाने के साथ ये भी होता है कि जो पुरानी बैटरी थी उसको फेंका जाता है, उसको साइड कर दिया जाता है, और वो सब जब इकट्ठा होते हैं तो वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के कैटेगरी के अंदर उनको काउंट किया जाता है। कह रहा है कि electronic waste is those which are the residue of the electronic applications after the uses like phone batteries, computers, televisions etcetera. तो कुल मिला के बात वही है कि जैसे कि हम जो फोन यूज कर रहे हैं या फिर कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, टेलीविजन्स यूज कर रहे हैं, इन सबको यूज कर लेने के बाद इसमें से जो भी वेस्ट बच जाता है वो कैटेगरी में आ जाता है किसके, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के कैटेगरी में उनको रखा गया है। समझ में आ रहा है? तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट क्या हुआ हमारे हिसाब से ये वाला पार्ट क्लियर होता है। सोर्स की बात करें तो सोर्स भी हमें दिख रहा है, कह रहा है कि these wastes are buried in the land which cause soil pollution as well as air pollution. In waste को करते हैं कुछ ऐसा कि इसको जमीन के भीतर इसको गाड़ देते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि हमें सॉइल पॉल्यूशन देखने को मिलता है और दूसरी चीज की हमें एयर पॉल्यूशन भी देखने को मिलता है। तो हमें क्या क्या देखने को मिला इसके अंदर, these wastes are buried in the land which causes soil pollution as well as air pollution. यहां तक क्लियर है? कोई डाउट हो मन में, तकलीफ चिंता की बात है, आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर कहता है कि over half of the e waste generated in the developed countries like UK and USA. कह रहा है कि जैसे यूके यूएसए जैसे बड़े बड़े डेवलप कंट्रीज हैं जहां पर हमें ये इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स जो हैं, इलेक्ट्रॉनिक एप्लीकेशन जो है, ये ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं, तो वहाँ लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, टेक्नोलॉजी थोड़ा ज़्यादा डेवलप है, तो वहाँ से क्या करते हैं, उनका जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है उसको वापस से किसी भी तरीके से रिसाइकल वगैरह करके उसको एक्सपोर्ट किया जाता है developing countries like India, Pakistan, China, इस तरह के से वहाँ पे उनको एक्सपोर्ट किया जाता है। तो वही कह रहा है कि करीब करीब half of the e waste generated, जो half of the e waste है, जितना भी ई वेस्ट जनरेट हुआ उसका करीब करीब आधा जो है उसको एक्सपोर्ट किया जाता है डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान और चाइना में। कह रहा है कि the developed countries have proper speci-, proper and specifically build facilities for recycling e waste. तो ई वेस्ट को रिसाइकल करने का एक प्रॉपर तरीका है, फैसिलिटीज है उनके पास। In some countries it has been recycled also. The e waste contains many toxic metals which is harmful and causes diseases. और साथ साथ इसमें बहुत सारे ऐसे मेटल्स हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, बहुत सारे डिजीज का कारण बन सकते हैं। ये छोटी सी चीज थी, छोटा सा डिस्कशन था किसके ऊपर, तो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट के ऊपर। और ये रहे उसके कुछ सोर्सेज जैसे कि फोन की बैटरी, कंप्यूटर, टेलीविजन एक्सेट्रा, और भी जो इलेक्ट्रॉनिक चीजें हम यूज में लाते हैं वो सब, अ, इसके अंदर आएंगे। क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो प्रॉब्लम्स लाइक बहुत सारे हार्मफुल डिजीजेस भी कॉज किए, अ, कॉज करता है ये ई वेस्ट जो है हमारा, जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जिसको हम कह रहे हैं। तो फिलहाल आप इसको करेंगे नोट, इसका निकाल सकते हैं आप स्क्रीनशॉट, किसी तरीके की दिक्कत है आपको आप पूछ सकते हैं। फिर हम जंप करना चाहेंगे अपने अगले सवाल की तरफ, that is की क्वेश्चन नंबर 2, और देखेंगे कि हमारा दूसरा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, राइट। हमारा दूसरा सवाल हमसे क्या पूछ रहा है। So here comes the question number 2। Question number 2 की अगर हम बात करते हैं तो कहता है इसमें कुछ ऐसा कि what is organic farming.
देखिए बात किस चीज के बारे में की जा रही है, तो what is organic farming के बारे में हमें डिस्कशन करना है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है। फिर कहना है कि discuss the benefits of organic farming, तो इस ऑर्गेनिक फार्मिंग के बेनिफिट्स के बारे में भी हमें डिस्कस करना है as a viable practice in the context of developing nations like India. ठीक है, तो डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि इंडिया है, इसमें इस इंडिया जैसे देश में, भारत जैसे देश में इससे क्या बेनिफिट्स वगैरह हो सकते हैं उसके बारे में हमें डिस्कशन करना है। तो देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में हम बात करें तो हमने यूं देखा था, जब भी ऑर्गेनिक फार्मिंग को हमने डिस्कस किया था, हमने क्या देखा था कि यहां पर जो है ना हम फर्टिलाइजर का यूज नहीं करते हुए हम यूज में लाते हैं क्या, तो हम यहां पर लाते हैं बायो फर्टिलाइजर्स को यूज में। ठीक है, हम यहां पर बायो फर्टिलाइजर्स को यूज में लाते हैं, हम पेस्टिसाइड्स को यूज में नहीं ला करके हम बायो पेस्टिसाइड्स को यूज करते हैं। ठीक है, हम पेस्टिसाइड्स का यूज ना करके हम बायो पेस्टिसाइड्स का यूज करते हैं। तो इस तरीके से जो फार्मिंग हम करते हैं without the use of chemicals, उसको हमने ऑर्गेनिक फार्मिंग का नाम दिया है। हम यहाँ पर किसी तरीके के उस केमिकल का यूज नहीं करते हैं जिसके यूज करने से हमारे सॉइल को किसी तरीके की परेशानी पहुंचे या फिर जो हमारा फसल है उसको किसी तरीके की दिक्कत आए। इन सारे चीज़ों को हम साइड करते हैं। तो वही कह रहा है कि organic farming is the use of bio fertilizers in agriculture. तो एग्रीकल्चर में खेती करते टाइम फर्टिलाइजर्स वगैरह का यूज ना करके जो बायो फर्टिलाइजर्स का हम यूज करते हैं वो ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर आता है। कह रहा है कि bio fertilizers are the organisms which improve the fertility of the soil by enriching it with the nutrients. अब कहने का मतलब है कि बायो फर्टिलाइजर्स क्या है, कुछ ऑर्गेनिज्म है। यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि फर्टिलाइजर की अगर हम बात करते हैं तो फर्टिलाइजर में हम क्या कहते हैं, फर्टिलाइजर में हम कहते हैं कि ये किसी तरीके का केमिकल हो सकता है, ये कोई केमिकल होगा सर, लेकिन यहां पर हम क्या कह रहे हैं कि ये जो बायो फर्टिलाइजर्स है यहां पर लिखता है कि कोई ऑर्गेनिज्म है, मतलब किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के मदद से, किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के मदद से हम ये काम करवा रहे हैं, तो ये इसके कैटेगरी के अंदर चला आता है, राइट। तो वही कह रहा है कि bio fertilizers is the organism which improve the fertility of the soil by enriching it with nutrients, by enriching it with nutrients. Biofertilizers are bacteria, fungi and cyanobacteria. तो कह रहा है कि बायो फर्टिलाइजर जो है वो एक बैक्टीरिया हो सकता है या फिर कोई फंजाई या फिर एक साइनोबैक्टीरिया भी वो हो सकता है। Cyanobacteria is also a bacteria. कह रहा है कि the benefits of organic farming are they are they maintain soil fertility for a long time. तो इसका यूज करने का फायदा ये होता है कि इन फर्टिलाइजर्स के यूज से सॉइल की फर्टिलिटी जो है वो बहुत जल्दी चली जाती है। और यहाँ पर अगर हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, अगर हम लोग बायो फर्टिलाइजर का यूज करते हैं, तो सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो लंबे समय तक मेंटेन रहती है। तो यहाँ पर फायदा है इसका।
बेनिफिट्स के बारे में जो बात कर रहा है ये, तो सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहती है। कह रहा है कि organic farming is the eco friendly and cost optimized. Cost optimized भी है, इको फ्रेंडली भी है, ये इसके कुछ बेनिफिट्स हैं जो हम डिस्कस कर रहे हैं। और कह रहा है कि the harmful pest pest are controlled without harming the environment. और जो है हार्मफुल पेस्ट पेस्ट जो हैं उसको भी हम कंट्रोल करते हैं without harming the environment, as we are going to use the biopesticides. हम यहाँ पर पेस्टिसाइड्स का यूज नहीं करेंगे, हम बायोपेस्टिसाइड्स का यूज करेंगे। फिर कह रहा है कि water bodies are safe and the fertilizers is a bio not chemical. Last line में वो चीज़ कह दिया जो हम शुरू से डिस्कस कर रहे हैं कि वाटर बॉडीज को भी किसी तरीके की दिक्कत नहीं है क्योंकि ये फर्टिलाइजर जो है वो बायोलॉजिकल है, मतलब लिविंग से रिलेटेड है और ये केमिकल नहीं है। सो ये रहा इस क्वेश्चन और ये इस क्वेश्चन का आंसर। उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ही बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं। अगर स्टिल आपके मन में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। फिलहाल आप इसको नोट करेंगे, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम आगे जंप करेंगे अपने अगले सवाल की तरफ, that is की क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे क्या बोल रहा है, इसके ऊपर हमें डिस्कशन करना है। आगे बढ़ते हैं तो ये आ गया हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का कहना है कुछ ऐसा कि water logging and soil salinity are some of the problems that have come in the come in the wake of the green revolution. Discuss their causes and adverse effect on the environment. दो तीन पॉइंट है जिसको हम डिस्कस करेंगे। एक है वाटर लॉगिंग के बारे में डिस्कस करेंगे, सॉइल सैलिनिटी के बारे में डिस्कशन करना चाहिए। Are there some of the problems that have come in the wake of the green revolution के बारे में हम डिस्कशन कर सकते हैं। Discuss their causes and the adverse effect on the environment. इसके कॉज और इसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कशन करने वा, करने वाले हैं। हम डिस्कशन इसके बारे में हम करेंगे, राइट। शुरू होती है कहानी ग्रीन रिवॉल्यूशन से। एक ऐसा समय आता है जिस समय कि हमारे पास फसल की कमी होती है। फसल इतनी कम होती है कि मैक्सिमम ऑफ the people जो हैं उनको फूड सही से नहीं मिल पाता। ग्रीन रिवॉल्यूशन सच में एक रिवॉल्यूशन बनकर आता है हमारे सामने और उसके मदद से क्या करते हैं हम अपने हम अपने जो प्रोडक्टिविटी है उसको हम लोग थ्री टाइम्स हम लोगों ने क्या किया, उसको बढ़ा दिया। थ्री टाइम्स बढ़ाने के बाद भी अभी भी सीन कुछ ऐसा था कि बहुत सारे लोगों को अभी भी फूड नहीं मिल रहा था। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर हमने थ्री टाइम्स बढ़ा दिया है प्रोडक्टिविटी को और फिर भी अगर किसी को फूड नहीं मिल पा रहा है तो इसका मतलब है कि अगर पहले सौ लोग थे तो हम कह सकते थे कि इनिशियली सिर्फ थर्टी पीपल जो थे, इन थर्टी पीपल के पास प्रॉपर फूड था। ठीक है, हमने ग्रीन रिवॉल्यूशन किया और इसके और इसको क्या किया, हमने तीन गुना कर दिया। It means कि अब जो है वो नाइन्टी पीपल्स के पास जो है, पीपल के पास जो है वो फूड जो है वो प्रॉपर है, लेकिन स्टिल जो है दस लोग ऐसे हैं इस सौ में से जिनके पास फूड अभी भी अवेलेबल नहीं है। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन सिंपली क्या था कि भाई हमारे फूड की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया।
ग्रीन रिवॉल्यूशन के आते ये भी हो सकता था कि वाटर लॉगिंग और सॉइल सैलिनिटी जो है, ये प्रॉब्लम जो है वो हमें, हमें ये सारे प्रॉब्लम्स भी हमारे पास थे। तो कह रहा है कि discuss their cause and adverse effect on the environment. इसके कॉज और इसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में डिस्कशन करना है। कह रहा है कि वाटर लॉगिंग का मतलब है कि अगर हम अगर हमारा जो खेत है उसमें हम पानी डालते हैं, पानी हमें देना जरूरी है कि वो जो क्रॉप प्लांट्स हैं उन्हें वाटर की सख्त जरूरत होती है, पानी की जरूरत होती है, जिसकी मदद से वो अपना डेवलपमेंट कर पाते हैं, तो हमें पानी प्रॉपर देना चाहिए। तो वाटर लॉगिंग क्या है कि अगर उस खेत में अगर प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं बना है कि जो पानी जाएगा जितना यूज में है सो यूज होगा, एंड बाद बाकी जो पानी है एक्स्ट्रा वाटर अगर जाता है तो वो उस क्रॉप फील्ड से, उस खेत से वो बाहर हो सके। तो ऐसा ऐसा इंतजाम नहीं है, ऐसा इंतजाम नहीं है तो उस खेत में पानी लग गया, वाटर लॉगिंग हम कह रहे हैं। तो water logging and soil salinity. अब सॉइल सैलिनिटी क्या है? पानी लगा तो सॉइल, अब जो सॉइल है ना उसके अपर सरफेस पे जो सॉल्ट का कंसंट्रेशन है वो बैठ गया, एक छोटा सा बहुत पतला सा परत आके बैठ जाता है, सॉइल सैलिनिटी है। Are some of the problems that have come in wake of the green revolution. इसके कॉजेस की बात करें तो कह रहा है कि irrigation without a proper drainage system. अब प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है और इसके बगैर अगर हम इरिगेशन कर रहे हैं तो पानी लगना तय है, पानी लगेगा, आपके फसल को बर्बाद कर सकता है, वाटर लॉगिंग इसी को हम कह रहे हैं। दूसरे में कह रहा था continuous presence of water draws the salt to the surface of the soil. अब ये जो लगातार ये जो पानी उस मिट्टी पे जमा है ये क्या करेगा, उसमें से कुछ सॉल्ट जो है वो ड्रॉ कर लेगा, which gets deposited as a thin crust on the land surface. और ये कैसे डिपॉजिट हो जाएगा, तो ये डिपॉजिट हो जाएगा as a thin crust on the land of land surface और starts collecting at the roots of the plant. और हो सकता है कि वो प्लांट के रूट्स के पास जाकर के भी कलेक्ट होना शुरू हो जाए। तो ये कुछ इसके कॉजेज हैं, आप इनको नोट करें, कोई डाउट तकलीफ मन में बिल्कुल पूछ सकते हैं। फिर ये रहा इसके कॉज। अब इसके कुछ इफेक्ट्स के बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं, फिलहाल आप इसको नोट करो, राइट, फिर हम आगे जंप करते हैं। सो, इसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में अगर हम लोग डिस्कशन करें तो कहता है increase salt content causes the reduction in the growth of the crop. अब सॉल्ट का कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा तो सॉल्ट का कंटेंट ज्यादा हो जाएगा, तो एज ए रिजल्ट क्या होगा, जो हमारा क्रॉप है इसका ग्रोथ जो है वो घट जाएगा। कहने का मतलब है कि सॉल्ट का कंटेंट ज्यादा हो रहा है तो हम कह सकते हैं सॉल्ट का कंटेंट बढ़ने से रिजल्ट क्या आ रहा है कि क्रॉप का जो ग्रोथ है उसमें डिक्रीज आ रहा है, एक दूसरे से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। Causes extreme damage to the agriculture. हमारा एग्रीकल्चर जो है अगर हम टोटली इस पर डिपेंडेंट है तो एक ग्रेट लॉस, एक अच्छा खासा हमें डैमेज देखने को मिल सकता है। फिर कह रहा है कि root cells get shrunk due to the saline activity, और रूट, रूट्स के पास जो ये जाकर के सॉल्ट जमा हो जा रहे हैं तो रूट्स क्या हो जाएंगे, रूट will get shrunk, और इस कारण से फिर जो है ग्रोथ वगैरह रुक जाएगी। सो ये एडवर्स इफेक्ट है, इसको आप नोट करें, आप इसको भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं।
अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे छोटे छोटे सवाल हैं आपसे लॉन्ग आंसर टाइप फॉर्मेट में पूछे गए हैं, इनको नोट करो। फिर हम आगे चलते हैं अपने अगले सवाल क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन नंबर फोर हमसे क्या पूछ रहा है, राइट। देखिए चौथा सवाल हमारे सामने क्या है, तो आगे हमारे स्क्रीन के ऊपर हमसे कहता है कुछ ऐसा कि what are multipurpose tree. बहुत सारी चीजों के ऊपर डिस्कशन किया, ये भी एक पॉइंट है, इसको भी छोड़ना नहीं है, इसके ऊपर डिस्कशन कर ही लेते हैं। कह रहा है कि मल्टीपर्पज ट्री क्या है, तो नाम से ही स्पष्ट है कि class 12 के बच्चों के लिए कितना आसान क्वेश्चन है, जस्ट because के पूछ रहा मल्टीपर्पज ट्री क्या होता है। तो एक ऐसा ट्री जो बहुत सारे पर्पसेस के लिए हम यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम कह सकते हैं कि इससे हमने क्या किया, हमने फ्रूट को ऑब्टेन किया, एक काम हमारा हुआ। हमने क्या किया, इससे इसके वुड को भी ऑब्टेन किया, ये भी हमारा काम हुआ। एन नंबर ऑफ थिंग्स और हमने इससे किया, तो बहुत सारे पर्पसेस में हम एक ही ट्री से अपना काम कर रहे हैं। तो इन कैटेगरी, इस तरीके के ट्रीज को under the category of multipurpose trees में रखा गया है, काफी आसान। अगला सवाल कहता है कि give the botanical and the local name of any two multipurpose trees known to you and list their uses. Multipurpose trees के बारे में बताना है और उसके साइंटिफिक और लोकल नेम के बारे में बताना है, ठीक है। कह रहा है कि multipurpose tree are the those trees which solve multiple purposes like providing fruits. तो कहने का मतलब है कि मल्टीपर्पस ट्रीज जो हैं आर दोज ट्रीज, वो ट्री हैं which solve multiple purposes like providing fruit, shades, timber, medicine etcetera. जो मल्टीपल पर्पसेस जैसे कि fruit, shade, timber, medicine etcetera etcetera number of things के लिए जो हम यूज करते हैं, एक ही प्लांट्स हमने इन सब चीज़ों को ले लिया, तो मल्टीपर्पस ट्रीज के कैटेगरी में हमने इनको रख दिया। कह रहा है कि द कोकोनट ट्री जिसको हम लोग कॉकस न्यूसीफेरा भी कहते हैं, has multiple uses. Its fruit is edible, its oil is used in cooking, the coconut husk is used to fiber to make them, uh, make, uh, many products like, uh, doormats, brushes, mattresses. Coconut oil is also effective in the reducing scar. And number two की बात करें तो नंबर टू में हम लोग मैंगो को भी रख सकते हैं। मैंगो जिसको मैंगीफेरा इंडिका भी हम लोग कहते हैं, मैंगीफेरा इंडिका कहते हैं। अब सवाल ये उठेगा कि इसका मल्टीपर्पस क्या है भाई, तो मल्टीपर्पस की बात करें तो सबसे पहले तो हम इससे फ्रूट ले लेते हैं, ठीक है। फ्रूट के बाद इससे हम लोग टिम्बर ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। फ्रूट के बाद इससे टिम्बर ऑब्टेन करते हैं। साथ साथ ये क्या है कि अच्छा खासा इसके पास क्या है, ये शेड देने का काम हमें करता है। और इसके बारे में और हम बात करें तो इसका जो है वो यूज़ होता है थोड़े आ, हम कह सकते हैं कि धार्मिक पर्पस में भी इस, आ, इस ट्री को थोड़ा कहा जाता है। जैसे पूजा वगैरह में भी आपसे कहा जाए कि इसके लीव्स को भी यूज़ में लाते हैं लोग, है ना। तो इस तरीके का मल्टीपल पर्पस, मल्टीपर्पस ये ट्री है। तो ये रहे इसके बारे में कुछ पॉइंट्स जिसको आप नोट कर लो, जिसको आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। आसान सी चीज़ें हैं, बेसिक सी चीज़ें हैं।
भूलने वाली बात नहीं है। आगे हम बढ़ना चाहेंगे अपने क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। यहाँ तक किसी तरीके की दिक्कत परेशानी तो आप पूछ सकते हैं। पांचवा सवाल हमारे सामने आ चुका है। पांचवा सवाल हमसे कहता है कुछ ऐसा कि क्या कह रहा है कि what are the basic characteristic of modern landfill site. तो मॉडर्न लैंडफिल साइट जो है उसके कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करने कह रहा है कि list any three and also mention the reasons of their use. कोई तीन बताना है और उसके रीजन, uh, उसके यूज का रीजन बताना है। तो basic characteristic of modern modern landfill site के बारे में बात करें अगर हम लोग तो it includes number one is the methods to contain the leachates such as lining clay और प्लास्टिक लाइनर्स। तो लाइनिंग uh, क्ले है या फिर प्लास्टिक लाइनर्स के लिए यूज में लाते हैं। दूसरा चीज कह रहा है कि compaction and covering of the waste to prevent it from being blown और ब्लोन बाय the wind. दूसरी चीज के बारे में कह रहा है कि कॉम्पैशन और कवरिंग देते हैं वेस्ट को, जिसके मदद से वो उड़ ना जाए, हवा के साथ मिलके एयर में ना मिल जाए, फैल ना सके। Installation of the landfill gas extraction system to extract the gas for the use in the generation of power. तो कह रहा है कि इसके इंस्टॉलेशन के समय लैंडफिल, uh, इसके इंस्टॉलेशन के समय installation of landfill gas extraction system, gas extraction system वहां पर होना चाहिए, जिसके मदद से क्या कर सके, एक्सट्रैक्शन हम कर सकें किसका, तो हम उन गैस का एक्सट्रैक्शन कर सके। किस कारण से, तो जनरेशन ऑफ पावर, तो पावर जनरेट करने के लिए हम इसका यूज कर सके। ये कुछ पॉइंट्स हैं, इनको आप नोट कर सकते हो, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। आगे बढ़ना हम पसंद करेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हमसे क्या पूछता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स का कहना है कुछ ऐसे कि how does an electrostatic precipitator work. किसके बारे में बात कर रहा है, तो बात यहां पर की जा रही है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर और उसके काम के बारे में कि वो किस तरीके से वर्क करता है। तो इसका वर्किंग स्टाइल कुछ ऐसा है कि electrostatic precipitator is a device which is used to extract the suspended dust particle from the gas. सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर एक ऐसा डिवाइस है जिस डिवाइस की मदद से हम क्या करते हैं कि जो भी गैस में मौजूद है, जो डस्ट पार्टिकल्स जो है, जो सस्पेंडेड डस्ट पार्टिकल्स हैं, उसको हम लोग खींचते हैं, उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, तो एक तरीके से पॉल्यूशन को कंट्रोल करने का यह सिस्टम है। फिर कह रहा है कि it uses a high voltage charge to collect particles on the charge plate. कैसे करता है ये, यूज करता है हाई वोल्टेज चार्ज को to collect the particles on the charge plate. तो जो चार्ज प्लेट है उस पे क्या होगा, ये सारे पार्टिकल्स जो हैं वो अट्रैक्ट होकर के आ जाएंगे। It has electrode wires which are maintained at high voltage. Electrode wire जिसको हाई वोल्टेज में मेंटेन किया जाता है। This produces the corona which releases an electron.
Net negative charge will be uh, obtained by the dust particles and those are collectively by the collecting plates. Collecting plate से ये uh, सब कुछ ये कलेक्ट हो जाता है। The velocity of the uh, velocity of the air between plate is kept low to allow the dust particles to fall and settle down. Electrostatic precipitator can remove over 99% of the particulate matter present in the exhaust from the thermal power plant. 99% तक के पर्टिकुलेट मैटर को क्या करता है ये एग्जॉस्ट कर सकता है। तो इसकी जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी अच्छी है, 99% के साथ ये काम कर रहा है, बहुत ही बेहतरीन। तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर बस सिंपल सा हम कहेंगे कि एक ऐसा डिवाइस है जो हमारे गैस में मौजूद जो सस्पेंडेड, सस्पेंडेड डस्ट पार्टिकल है उसको, uh, उसको जो है वो अट्रैक्ट करता है, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेता है उधर से। कैसे? तो ये हाई वोल्टेज चार्ज है, निगेटिव चार्ज के, के थ्रू ये प्लेट पे जो निगेटिव चार्ज बैठता है उसके तरफ इसका अट्रैक्शन होता है। 99% तक का ये पर्टिकुलेट मैटर को उधर से ये खींच लेता है। तो ये बहुत ही अच्छा नंबर है। ये रहा हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन आपके सामने। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा है, किसी तरह की डाउट है तो आप उसको पूछ सकते हैं। इसको आप नोट करिए, इसका आप स्क्रीनशॉट निकालें, फिर हम जंप करेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। That is की क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे क्या पूछ रहा है, सातवां सवाल हमसे क्या कहता है, राइट। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। कुछ तो डायग्राम दे रखा है इसमें, क्या कहता है एक बार देखें। कह रहा है observe figure and answer the following question. इस फिगर को देखना है और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं, हमें इनको आंसर करना है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि what ecological terms is used to describe the DDT accumulation at different trophic levels. तो ये जो डीडीटी का जो एक्यूमुलेशन है अलग-अलग, अलग-अलग ट्रॉपिक लेवल्स में, उसको हम लोग क्या नाम देते हैं? तो सर ये जो नाम है ना, इसको बायोमैग्निफिकेशन का नाम दिया जाता है। और वहीं यहाँ पर लिखता है कि the ecological terms to describe the DDT accumulation at different trophic level is a biomagnification. और यहाँ पर हमारा क्वेश्चन वन का आंसर यहाँ पर कंप्लीट होता है। उसको हम क्या कहते हैं? तो उस प्रोसेस को हम लोग बायोमैग्निफिकेशन का नाम देते हैं, राइट। क्वेश्चन नंबर वन के सामने आप इसको लिखेंगे। फिर हम दूसरा क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, कह रहा है list any one effect of the DDT accumulation of birds. तो बर्ड्स पे डीडीटी एक्यूमुलेशन का क्या प्रभाव पड़ सकता है? तो डीडीटी एक्यूमुलेशन से फर्क यह पड़ता है ना कि इनके अंदर जो मेटाबॉलिज्म है, अब किस चीज का मेटाबॉलिज्म, तो मेटाबॉलिज्म ऑफ कैल्शियम, कैल्शियम की हम बात कर रहे हैं, इसके मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म पे फर्क पड़ता है। और इसके मेटाबॉलिज्म पे फर्क पड़ने से क्या होता है कि जो बर्ड्स के जो एग होते हैं उसका जो आउटर मोस्ट सरफेस होता है, जिसको हम लोग एग शेल के नाम से जानते हैं, वो एग का जो शेल है वो बना होता है, एग का जो शेल है वो बहुत गंदा हो गया, इसको जो एग का जो एग शेल है वो बना होता है हमारे कैल्शियम से। अब ये कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म सही से नहीं होगा, और जब कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म सही से बॉस नहीं होगा तो एगशेल जो है वो कमज़ोर बनेंगे, एंड एज ए रिजल्ट क्या होगा, एज ए रिजल्ट जो हमारा बर्ड्स हैं उनका एक जो है वो, अ, बर्बाद हो जाएगा, वो एक नए बच्चे को जन्म नहीं दे पाएगा। क्या कह रहा है कि the high concentration of DDT in birds disturbs their metabolism, उनके मेटाबॉलिज्म को डिस्टर्ब करता है, resulting in thin, thinning of their eggshells, eggshell को थिन करता है, एंड देयर प्रीमेच्योर ब्रेकिंग, तो प्रीमेच्योर ब्रेकिंग हो जाता है, अ, जो मैच्योरेशन के बाद जो ब्रेकिंग होना चाहिए वो नहीं हो पाके प्रीमेच्योर ब्रेकिंग होने के कारण जो है वो बहुत तरीके का नुकसान देखने को मिलता है। तो ये कहानी है हमारे इस क्वेश्चन नंबर टू की। थ्री पे चलते हैं। तीसरा सवाल क्या पूछ रहा है कि will DDT accumulation lead to eutrophic, eutrophication? तो कहेंगे बिल्कुल ऐसा होता है कि डीडीटी का एक्यूमुलेशन जो है लीड करता है यूट्रोफिकेशन में, which is a natural ageing of the water body. ये क्या है, it's a natural ageing of water body due to the excess nutrition. Excess nutrition के कारण जो है वो नेचुरल एजिंग जो होता है वो इसको रखा गया। तो ये रहा हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। आप इसको भी नोट करेंगे, आप इसको भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम आगे चलते हैं, अपने अगले सवाल को डिस्कस करते हैं कि उधर हमसे क्या पूछा गया है। तो बस आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने अगले सवाल को क्या बोल रहा था उधर। कह रहा है कि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं क्या ये अफेक्ट करने वाली हैं बीओडी को, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड को जो है वो ये क्या ये आ, किसी तरीके से अफेक्ट करने वाली है। तो बस इसका आंसर हो जाएगा कि DDT accumulation leads to eutrophication, वो हमें यहाँ पर दिख गया। कहने का मतलब है कि increase life in the water body. अब इसका नतीजा ये है कि the ultimately results in the increase in the biological oxygen demand. अब कह रहा है कि इंक्रीज लाइफ जो है वाटर बॉडी में अगर लाइफ इंक्रीज करता है, चाहिए उसको ऑक्सीजन ज़्यादा, तो ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होगा तो ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ने वाली है। तो सेम सेम चीज़ को ध्यान में रख के हम कह सकते हैं कि which ultimately results in the increase in biological oxygen demand. Simple सा सवाल, बहुत ही इसका सिंपल सा आंसर, ठीक है। मतलब जो हमने कई दफा इसको देखा है तो हमें और क्या आसान लगता है। And the last question is कि name disease caused by the accumulation of any heavy metal. तो कहने का मतलब है कि एक ऐसे डिजीज के बारे में बताना है जो कि कुछ हेवी मेटल्स के एक्यूमुलेशन के कारण हो रहा होता है। तो वो जो है मिनामाता डिजीज जो है वो एक डिजीज है which due to the mercury, black foot due to the arsenic and itai itai due to the cadmium. तो कैडमियम के कारण इटाई इटाई होता है, और जो ब्लैक फुट है वो आर्सेनिक के कारण देखने को मिलता है, और जो हमारा मर्क्यूरी है वो मिनामाता डिजीज जो है वो कॉज कर रहा होता है। तो ये कुछ डिजीज हैं जो ये कॉज कर रहे होते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही प्यारा सा सवाल था, इसको आप नोट करेंगे। सबसे पहले आप इन सारे क्वेश्चंस को नोट कर लें और इस डायग्राम को भी, फिर इस आंसर को।
तो इस तरीके से क्या किया है हमने अपने चैप्टर से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को कंप्लीट। बहुत ही कम क्वेश्चंस थे, अच्छे क्वेश्चंस थे, उम्मीद है आपको समझ में आया है। अगर नहीं आया तो आप डाउट पूछ सकते हैं। किस तरीके की चिंता है आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। एक और इन्फॉर्मेशन आपके लिए, that is about Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो बिल्कुल ही फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन दे रहा है आपको from kindergarten to class 12, CBSE English medium हो, हो CBSE Hindi medium, different state boards या फिर competitive exams like NTSE, Olympiad and CUET, सबकी तैयारी कराई जाती है बिल्कुल ही फ्री में। आपको बस यूट्यूब पे आकर के वीडियोस को एंजॉय करना है। अगर यहाँ वीडियोस नहीं मिल रहे तो फॉर द सेम आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप डाउनलोड या फिर आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट को, that is magnet brains dot com. यहाँ आना है आपको, अपने क्लास को चुनना है, सब्जेक्ट पे जाना है, अपने चैप्टर को चुनना है, लेक्चर्स को चुनना है, वीडियोस को एंजॉय करना है और एग्जामिनेशन में रॉक करना है। तो इन्हीं अच्छे बातों के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, thank you, bye bye.